C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग दो।
पेश है दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग दो का ग्यारहवां पाठ।
अशरफ सुबूही तारुफ़ ख़ाका निगार। अशरफ सुबूही, पैदाइश 1905, इंतकाल 1990। सैयद वली अशरफ नाम और सबूही तखल्लुस अदबी दुनिया में अशरफ सबूही के नाम से मशहूर हुए। 11 मई 1905 को दिल्ली में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम घर पर हुई। 1922 में एंग्लो अरबिक हाई स्कूल से मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। उसके बाद अदीब कामिल, मुंशी फ़ाजिल, एफ़ ए और बी ए के इम्तिहानात प्राइवेट तौर पर पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से पास करके उन्नीस सौ उनतीस में महकमा डाक और तार में मुलाजिम हुए। इब्तिदा में बच्चों के लिए कहानियाँ लिखीं। दिल्ली से शाये होने वाले अदबी रिसालों में कई मज़ामीन शाये हुए। एक अदबी माहनामा अरमगान भी जारी किया, जो दो साल तक शाये होता रहा। उन्नीस सौ सैंतालीस में तक़सीम मुल्क के बाद लाहौर पाकिस्तान चले गए। उनका इंतकाल कराची में हुआ। अशरफ सबूही ने दिल्ली के रोज़मर्रा बामुहावरा टकसाली ज़बान में अदबी मज़ामीन और अफसाने लिखे और तराजिम भी किए। दिल्ली की चंद अजीब हस्तियाँ और गुबारे कारवां उनके खाकों के मजमुए हैं। झरों के अफसानों और खाकों का मजमुआ है। बगदाद का जौहरी में से सलमा, बनवासी देवी, धूप छाँव, नंगी धरती और मौसिल के सौदागर अंग्रेज़ी के तराजिम हैं। इनके अलावा बीस से ज़ायद बच्चों की कहानियों पर मुश्तमिल किताबें हैं।
सफ़ा छियासी।
खाका।
Mirza Chapati.
Khaka Nigar Ashraf Subuhi.
अब पेश है खाका निगार अशरफ सुबूही का Khaka Mirza Chapati. खुदा बख्शे Mirza Chapati को। नाम लेते ही सूरत आँखों के सामने आ गई। गोरा रंग बड़ी बड़ी उबली हुई आँखें, लंबा कद शानों पर से जरा सा झुका हुआ, चौड़ा शफाफ माथा, तैमूरी दाढ़ी, चंगेजी नाक, मुगलई हाड़, लड़कपन तो किले के दरो दीवार ने देखा ही होगा। जवानी देखने वाले भी ठंडी सांस लेने के सिवा कुछ नहीं कह सकते।
ढलता वक्त और बुढ़ापा हमारे सामने गुजरा है। लुटे हुए ऐश की एक तस्वीर थे। रंग रोगन उतरा हुआ मोहम्मद शाही खिलौना था, जिसकी कोई कीमत ना रही थी। कहते हैं कि दिल्ली के आखिरी ताजदार ज़फ़र के भांजे थे। ज़रूर होंगे। पोतड़ों की शाहजादगी ठीकरों में दम तोड़ रही थी, लेकिन मिजाज में रंगीलापन वही था। जली हुई रस्सी के सारे बल गिन लो। जब तक जिए, पुरानी वजह को लिए हुए जिए। मरते मरते न कबूतरबाजी छूटी, न पतंगबाजी। मुर्गे लड़ाई या बुलबुलें, तैराकी का शगल रहा या शोबदेबाजी का। लेकिन शतरंज के बड़े माहिर थे, गायब खेलते थे। खुदा जाने गदर में ये क्यों कर बच गए और जेल के सामने वाले खूनी दरवाजे ने इनके सर की भेंट क्यों न कबूल की। अंग्रेज़ी अमलदारी हुई, बदअमनी का कोई अंदेशा न रहा तो मराहिम खुसरवाना की लहर उठी। खानदान शाही की परवरिश का ख्याल आया, पेंशनें मुकर्रर हुईं, मगर बराए नाम। लेकिन साहिब आलम मिर्ज़ा फ़खरुद्दीन उर्फ़ मिर्ज़ा फ़खरुल मुल्लक़ब ब Mirza Chapati ने मर्दाना वार ज़िंदगी गुजारी। घर बार जब कभी होगा तो होगा, हमारी जब से यादुल्ला हुई, दम नकद ही देखा। किले की गोद में बाजियों के सिवा और सीखा ही क्या था, जो बिगड़े वक्त में आबरू बनाता। अपने वालिद रहीमुद्दीन हया से एक फ़कत शायरी विरसे में मिली थी। पढ़ना लिखना आता ना था। फिर जबान तोतली, मगर हाफजा इस मला का था कि सौ सौ बंद के मुसद्दस अजबर थे। क्या मजाल के कहीं से कोई मिसरा भूल जाएँ? गोया ग्रामोफोन थे ग्रामोफोन, कूक दिया और चले। एक दिन किसी शख्स ने मिर्ज़ा साहब के सामने ये मिसरा पढ़ा, सर अदू का हो नहीं सकता मेरे सर का जवाब, और इस पर मिसरा लगाने की फरमाइश की। मिर्ज़ा साहब ने उसी वक्त बेहतरीन मिसरा लगाकर इस तरह एक आला पाए का शेर बना दिया। शय ने आबिद से कहा बदला ना लेना समर से, शय ने आबिद से कहा बदला ना लेना समर से, सर अदू का हो नहीं सकता मेरे सर का जवाब। किला मरहूम के हालात और मौजूदा तहजीब पर उनकी नोका झोंकी जितनी मज़ा देती थी, वो तो मेरा दिल ही जानता है। कभी कभी वो मुझे पतंगबाजी के दंगलों में ले जाते थे। मुर्ग और बुलबुलों की पालियाँ भी दिखाईं।
तैराकी के मेलों में भी ले गए। कबूतर भी मुझे दिखा दिखा कर उड़ाए। सब कुछ किया। मैं जहाँ था, वहीं रहा। हर जगह उनका दिमाग खाया। उन्हें भी मेरी खातिर ऐसी मंजूर थी कि बादले ख्वास्ता या ना ख्वास्ता वो सब कुछ मुझे बताते। एक दिन दोपहर को कोई दो बजे होंगे। बरसात का मौसम था। कई घंटे की मूसलाधार बारिश के बाद जरा बादल छटे थे कि हज़रत मामूल के खिलाफ मेरे पास तशरीफ़ लाए। मुँह बना हुआ, आँखें उबली हुई, चेहरे से गुस्सा टपक रहा था। मैंने कहा, खुदा खैर करे भाई, आज तो साहिब आलम के तेवर कुछ और ही हैं। कई मिनट तक खामोश बैठे रहे और मैं उनका मुँह तकता रहा। जरा सी सांस दुरुस्त हुई तो बोले,
सफ़ा सतासी।
जरा सा सांस दुरुस्त हुआ तो बोले, आए है सैयद, अरे उस पठानचे का टिट्टर मगजापन भी देखा? अरे बड़ा अफलातून बना फिरता है, हैं? बाबा तो झुक झुक कर मुजरा करते करते मर गया और ये बाबू पनकर बाबू की तरह दुलत्तियाँ झाड़ता है। है शर्त के चार जमा कस तू, सारी टर्फिश निकल जाएगी उसकी हाँ। अब मैं बिल्कुल नहीं समझा, आखिर हुआ क्या? कौन पठानचा? अरे है, अरे ऐसे नन्हे समझे ही नहीं। अरे मियाँ, वही काले खां का लड़का जो कचहरी में नौकर है, और क्या? अब अच्छा मुनीर, क्या उसने कुछ गुस्ताखी की? अरे गुस्ताखी? ना हुआ हमारा जमाना। मियाँ खानदान भर को कोलू में पिसवा देता, कोलू में हाँ। ओह, बड़ा नालायक है। अच्छा मिर्ज़ा जी ये बताइए, बात आखिर क्या हुई? अमा मियाँ, हुआ ये कि मैं कबूतरों का दाना लेने निकला। गली के नुक्कड़ पर बनिए की दुकान है। नालियों में धाएँ धाएँ पानी बह रहा था। सारी गली में कीचड़ ही कीचड़ थी। मोहल्ले वालों ने जा बजा पत्थर रख दिए थे कि आने जाने वाले उन पर पाँव रखकर गुजर जाएँ। अरे अब देखता क्या हूँ, वो अकड़े खां बीच गली में खड़े हुए एक ख्वांचे वाले से झिकझिक कर रहे हैं। गली तंग, कीचड़ और पानी, पत्थरों पर उनका कब्जा। अब भला कोई उन पर से गुजरे तो कहाँ से, हैं? अजी मैंने कहा, मियाँ रास्ता छोड़कर खड़े हो, भला ये कौन सी इंसानियत है कि सारा रास्ता रोक रखा है? अजी टर्रा के जवाब दिया कि चले जाओ। बस फिर क्या था, मुझे ताव आ गया। मैं बोला कि तुम्हारे सर पर से जाऊँ। बस फिर क्या था, जामे से बाहर निकल पड़ा। वो तो पास पड़ोस के दो चार आदमी निकल आए और बीच बचाव करा दिया, वरना आज या वो नहीं था या मैं।
अरे खैर, जाता कहाँ है? आज के थुप्पे आज ही नहीं जला करते। <laughs> अरे साहिब आलम, आप अपनी तरफ़ देखिए। जो ज़र्फ में होता है, वही छलकता है। आने दीजिए, वो डांट बताऊँगा कि हाथ जोड़ते फिरेगा।
सफ़ा नंबर अट्ठासी।
अब अच्छा मिर्ज़ा जी, सुना है कि किले के आखिरी दौर ही में शहर की हालत बदल गई थी। ना छोटों का रखरखाव रहा था, ना बड़ों का अदब। अजी तौबा तौबा, तुमने तो दिल्ली को दम तोड़ते भी नहीं देखा, है? उसका मुर्दा देखा है मुर्दा, वो भी लावारिस। मियाँ शहराबादी की बातें किले वालों के सदक़े में थीं। जैसे जैसे वो उठते गए, दिल्ली में असलियत का अंधेरा होता गया। अजी अब तो नई रोशनी है, नई बातें हैं, और तो खुदा बख्शे दिल्ली की सिफतें तुम क्या जानो। अजी पढ़े लिखे हो, शायरी का भी शौक है, भला बताओ तो सही उर्दू की कितनी किस्में होती हैं? मैंने हैरान होकर पूछा, साहिब आलम, उर्दू की किस्में कैसी? ये भी एक कही, मुझ पर भी दांव करने लगे आप। अरे वाह भाई, मालूम है कि तुम दिल्ली वाले नहीं हो, कहीं बाहर से आकर बस गए हो। मैं शर्मिंदा था कि मैं क्या जवाब दूँ। मेरे नज़दीक तो सिर्फ़ एक ही किस्म की उर्दू थी। ज़्यादा से ज़्यादा अवाम ख़ास का फ़र्क समझ लीजिए। मगर ये किस्में क्या हैं, माने मुझे चुप देखकर मिर्ज़ा मुस्कुराए और कहने लगे, <laughs> अरे सैयद, परेशान ना हो, मुझसे सुन लो और याद रखो। हाँ, भूलना नहीं, फिर पूछोगे तो नहीं बताऊँगा। हाँ। मैं बड़े शौक से मुतवज्जे हुआ और उन्होंने अंगरखे के दामन से मुँह पोंछ कर कहना शुरू किया। <laughs> देखो मियाँ, अव्वल नंबर तो उर्दू मुअल्ला है, जिसको मामू हज़रत और उनके पास उठने बैठने वाले बोला करते थे। वहाँ से शहर में आई और कदीम शुरफा के घरों में आ छुपी। दूसरा नंबर कुल आउज़ उर्दू का है, जो मौलवियों, वाज़ों और आलिमों का गला घोटती रहती है। और तीसरे खुद रंगी उर्दू है। ये माँ बेटी बाप कलिंग वालों ने रंग बिरंग के बच्चे निकाले हैं। अखबार और रिसालों में इसी किस्म की उर्दू अदब का अछूता नमूना कहलाता है। चौथे हुड़दंगी उर्दू है मियाँ। मसखरों और आजकल के कौमी बल्लम टेरों की मुँह फट जबान है।
और पांचवी जबान कौन सी है? <laughs> अजी सुन लो, अब मियाँ पांचवी उर्दू है लफंगी उर्दू, जिसे आका भाइयों के लठमार, कड़ाकेदार बोली कहो या पहलवानों, करखंदारों, जिला जगत के माहिरों, भप्तीबाजों और गलीरों का रोजमर्रा कहो। छठे नंबर पर फिरंगी उर्दू है, जो ताज़ा विलायत अंगेज हिंदुस्तानियों, ईसाई टोप लगाए हुए करानी, दफ्तर के बाबू और छावनियों के सौदागर वगैरह बोलते हैं। फिर एक सरभंगी उर्दू भी है, यानी चरसियों, भंगड़ों, बेनवाओं और तकिएदारों की जबान। मैंने कहा, भाई आज तो बहरा खुला हुआ है। भाई खूब तकसीम की है आपने, और क्यों ना हो, आखिर शाह जहानी देख की खुरचन जो है।
सफ़ा नवासी।
मेरी तरफ़ देखकर एक गहरा ठंडा सांस भरा, आँखों में आँसू आ गए और कहने लगे, अरे मियाँ सैयद, अभी तुमने देखा क्या है और सुना क्या है? किला आबाद होता, दरबार देखे होते तो असली ज़ुबान का बनाव सिंगार नज़र आता। अजी अब तो हमारी ज़बान बेसनी हो गई है, बेसनी। वो लचीलापन, वो चोंचलों की बातें, शरीफों के अंदाज, अमीरों की आन, सिपाहियों की अकड़फू, वो खादमाना और खुर्दाना आदाब व इनकिसार, शायरों के लच्छेदार फ़िक्रे, शहर वालों का मेल जोल, पुराने घरानों के रस्म रिवाज, वो मुरव्वत, वो आँख का लिहाज अब कहाँ? मजलिसों महफिलों का रंग बदल गया मियाँ। मेले ठेले, पुराने करतब, अगले हुनर सब मिटते जाते हैं। अशराफ गर्दी ने भले मानुसों को घर बैठा दिया मियाँ। अशराफ गर्दी ने भले मानुसों को घर बैठा दिया मियाँ। फेल नशीन पालकियों में बैठने वाले खपरेलों में पड़े हुए हैं, खपरेलों में। मुफलिसी नादारी ने रजालों के आगे सर झुका दिए। मोरी की ईंटें चौबारे पे चढ़ गई मियाँ। अमा मियाँ, कमजरफों टीनियों के घरों में दौलत फट पड़ी है, दौलत। जमाना जब कमीनों की पुश्ती पर हो तो खानदानियों की कौन कदर करता है भला। आजी पेट की मार ने सूरतें बिगाड़ दी, चाल चलन में फ़र्क आ गया फ़र्क, हिम्मत के साथ हियत भी जाती रही। मिर्ज़ा ने यह तकरीर कुछ ऐसे इबरत खेज लफ्ज़ों में की कि मेरा दिल भर आया और मैंने गुफ्तगू का पहलू बदलने की कोशिश की।
अब क्यों मिर्ज़ा जी, हिज्जत गदर से पहले दिल्ली वालों का लिबास क्या था? दो चार पुरानी वजह के लोग देखने में आए हैं। उनकी बरज़ख तो कुछ अजीब ही सी मालूम होती थी। अमा झूठे हो तुम। अजी तुमने कहाँ देखा होगा? कोई बहरूपिया नक्काल नज़र आ गया होगा। मियाँ, उन वक्तों में अदना आला में यकरंगी ना थी। दरबारी और बाजारी लोग लिबास से पहचाने जाते थे। आम तौर पर अपनी शक्लो शबाहत, तनोतूश, जसामत और पेशे के मुताबिक कपड़ा पहना जाता था कि दूर से देखकर पहचान लें कि किस खानदान का और कैसा आदमी है। अगर नौजवान है तो एक एक टांके पर जवानी बरसती है मियाँ, बूढ़ा है तो पीरी और सादगी टपकती है। बांकों का बांकपन, मुल्लाओं की मुल्लाई, पहलवानों की पहलवानी, रजालों की रजालत और शरीफों की शराफत लिबास से साफ़ भांप ली जाती थी। छोटे आदमी जिस पोशाक को इख्तियार कर लेते थे मियाँ, भले मानुस उसको छोड़ दिया करते थे। मियाँ दो पलड़ी टोपियों का रिवाज आम था, मगर चौगोशी, पचगोशी, गोल, मुगलई, ताजदार टोपियाँ मुगल बच्चे और शरीफजादे पहना करते थे। किले के आने जाने वालों में मंदीलें, बनारसी दुपट्टे, गोलेदार पगड़ियाँ मुसलमानों का हिस्सा था। दरबारी जामा भी पहना करते थे। उमरा, चुगा सरपच और शहजादों में कलगियाँ भी मुरव्वज थीं। हिंदुओं में पहले जामे का ज़्यादा दस्तूर था, फिर नीम जामा और उल्टी चोली के अंगरखे पहनने लगे। अलावा अजी अलखालिक, अचकन, कबा, अबा, हुब्बा, चुगा, मुर्जई वगैरह भी इस्तेमाल होते थे मियाँ। पायजामे या तो तंगमोरी के या एक बर्रे या गरारेदार होते थे। दाढ़ी मूछों की वजह भी हर खानदान और हर पेशेवर की अलहदा थी। मगर यहाँ वालों को फिजूल खेलों, दौलत को लुटाने वाली बाजियों और बेकार मशगलों के सिवा काम ही ना था। अजी मियाँ तुम क्या जानो, वो बाजियाँ और उनके मशगले कैसे कमाल के थे मियाँ। वैसे हुनर आज कोई नहीं पैदा कर लेता। जोहरा फट जाए मियाँ जोहरा। बात यह है कि सारी चीज़ें वक्त से होती हैं। अरे मियाँ, ना मर्दों का जमाना है तो ना मर्दों की सी बातें भी हैं। शरीफों का शगल, डंटर, मगदर, बांक, बन्नौट, थकेती, इकंग, तीरंदाजी, नेजाबाजी, पंजाकशी था। अब कह दो कि ये सब बेकार था।
अजी तैराकी, कश्ती, शुक्रे और बाँस का शिकार, पतंग लड़ाना, कबूतरबाजी वगैरह, ये सब दिलचस्पी के खेल थे। कह दूँ मियाँ कि ये सब फजूलियात हैं? जी मिर्ज़ा, फजूलियात नहीं तो और क्या हैं? अजी हाँ, फजूलियात ही हैं। खुदा के बंदे, इन्हीं बातों से तो दिल्ली दिल्ली थी, वरना शाहजहां की बसाई हुई मोहम्मद शाही दिल्ली और खुर्जा बुलंद शहर में क्या फ़र्क रहता, है?
सफ़ा नंबर नब्बे।
भकीयत और बनोटिए ऐसे होते थे कि मौका पड़ता तो रुमाल में सिर्फ़ पैसा या ठीकरी बांधकर हरीफ के सामने आ जाते और दो झुकाइयों में हथियार छीन लेते। तैराकी का यह हाल था कि पालती मारे हुए पानी पर बैठे हैं जैसे मसनत पर। हाँ, धुआँ उड़ाते और मल्हार सुनते चले जाते हैं। अजी किले की हमाम वाली नहर तो देखी होगी तुमने, गज सवा गज का पाट होगा और बालिश भर से ज़्यादा गहराई नहीं। उसमें आज कोई माई का लाल तैर कर दिखाए तो मैं जानूं। मियाँ, मीर मछली तो खैर उस्ताद थे, उनका सा कमाल तो किसे मयस्सर है। दो चार गज तो इतने पानी में तैर कर मैं भी दिखा सकता हूँ। अजी जनाब, आप रेत पर तैरिए, हुबालों पर खड़ी लगाइए, लेकिन नतीजा क्या? अरे खेली तो थे, फिर ये कबूतरबाजी, पतंगबाजी, मुर्गबाजी, मेंढेबाजी, ये सब क्या बला थी? बेचारे बेजबानों को लहूलुहान करना और अपना दिल बहलाना क्या अच्छे हुनर हैं? अरे मियाँ, ईरानी तुरानी मनचले दहम होकर क्या चूड़ियाँ पहन लेते हैं? अरे मियाँ, जंगो जदाल का ख्याल, इंसानी कुर्बानियों, मुल्क सतानियों के चाव, खून की पिचकारियों से होली का वक्त तो लद गया था। न उन पर कोई चढ़कर आता था, न ये कहीं चढ़ाई करते थे। अंग्रेज़ी अमलदारी की बरकत से नक्सीरें भी नहीं फूटती थीं। वो जानवरों को ही लड़ाकर अपने दिल की भड़ास निकाल लिया करते थे। मैं कुछ और कहने वाला था कि मिर्ज़ा ने एक झुरझुरी सी ली और ये कहते हुए कि भाई गजब हो गया, शाम होने को आई, कबूतर भूखे मेरी जान को रो रहे होंगे और चौक का वक्त भी आ लगा है, लाल बंद का जोड़ा लगाना है, बस ये कहकर ये जा और वो जा। इन बातों को कोई एक महीना गुजरा होगा कि सुबह ही सुबह मिर्ज़ा साहब चले आते हैं। आते ही फरमाने लगे, मियाँ सैयद, पुरानी ईदगाह चलना होगा। मैंने कहा, खैरियत? बोले, <laughs> लखनऊ से पेंच हैं, जानो डेढ़ी या मालू डेढ़ी, पाँच रुपए पेंच ठहरा है, बड़ा मुर्र का होगा।
सफ़ा नंबर इक्यानवे।
मैंने कहा, क्यों, खैरियत? वो बोले, <laughs> अरे मियाँ, लखनऊ से पेंच हैं, लखनऊ से। जानू ढेरी या मालू ढेरी, पाँच रुपए पेंच ठहराए, बड़ा मौर का होगा हाँ। मैंने अर्ज़ किया, साहिब आलम, मुझे ना तो पतंगबाजी से कोई दिलचस्पी है और ना मेरे पास इतना फिजूल वक्त है कि आपके साथ वाही तबाही फिरूं। ताव खाकर उन्होंने आँखें निकाल लीं और हाकिमाना अंदाज से कहने लगे, अरे तुम्हारी और तुम्हारे वक्त की ऐसी की तैसी, बस कह दिया कि चलना होगा तो चलना होगा, दोपहर को आऊँगा, तैयार रहना मियाँ हाँ। मैं बहुत परेशान हो गया, मगर करता क्या, दोस्ती थी या मज़ाक। कहर दरवेश बजाने दरवेश, अपनी सारी जरूरतों को ताक पर रखा और हज़रत Mirza Chapati का मुंतजिर था कि ठीक बारह बजे आवाज़ पड़ी। <laughs> मियाँ सैयद आ जाओ। आगे आगे मिर्ज़ा साहब और फिर पीछे पीछे मैं। अजमेरी दरवाजे से निकलकर कब्रिस्तान लांगते फलांगते पुरानी ईदगाह पहुँचे। वहाँ देखा तो खासा मेला लगा हुआ है। कबाबी, कचालू वाले, दही बड़ों की चाट, पान बीड़ी, पानी पिलाने वाले सक्के, यानी कि पूरी खुराफात मौजूद है। जा बजा पतंगबाजों की टुकड़ियाँ बैठी हैं। मिर्ज़ा साहब को देखते ही, <laughs> अरे साहिब आलम, इधर इधर इधर, अरे मिर्ज़ा साहब इधर। आ, उस्ताद पहले मेरी सुन लीजिए। अरे मियाँ इधर आने दो, अरे बात समझते हैं ना बात की तुम उड़ने से काम है। आ, ये हज़रत हज़रत आप यहाँ आइए, मीर कनकिया आपसे कुछ कहना चाहते हैं। चारों तरफ़ से आवाज़ें आने लगीं। मिर्ज़ा चौकन्ने एक एक को जवाब देते शामियाने के नीचे जहाँ मीर कनकैया तशरीफ़ फरमा थे वहाँ पहुँचे। मीर कनकैया लखनऊ के वाजिद अली शाही पतंगबाज थे। काकरेजी रंग, गोल चेहरा, छोटी छोटी आँखें, बड़ी सी नाक, दांतों में खिड़कियाँ, सर पर कड़बड़े पट्ठे, खशखशी दाढ़ी, छाती खुला, संजाफदार ढीला ढाला अंगरखा, सर पर दो उंगल की कलाबत्तू की हाशिए की टोपी, पाँव में मखमली गरकाबी, कल्ले में गिलोरी, उठकर Mirza Chapati से बगलगीर हुए। फिर जो पतंगबाजी का ज़िक्र शुरू हुआ तो तीन बज गए। मैं बेवकूफ़ों की तरह बैठा हुआ एक एक का मुँह तक रहा था। पतंगबाजी की होती तो उनकी इस्तलाहें समझ में आती। आखिर खुदा खुदा करके लोग अपनी अपनी टुकड़ियों में चले गए। आसमान पर चील कौवे मंडलाने शुरू हो गए थे। मैं मिर्ज़ा साहब के साथ था।
ईदगाह की दीवार के नीचे से उन्होंने भी अपना अख्तर बख्तर खोलकर एक अंगारा अद्धा उड़ाया। हुचका एक लड़के के हाथ में था। कोई दस मिनट तक झुकाया देते रहे। पेंच हुआ, कभी आगे बढ़ते थे और कभी पीछे हटते थे। एक दफ़ा ही झल्लाकर लड़के को तमाचा रसीद किया और बोले, अबे अबे हुचका पकड़ने की सूरत भी ना थी और तू यहाँ आन क्यों मरा? आखिर कटवा दिया ना? फिर एक उल्फन बढ़ाई और अब के हुचका पकड़ने की खिदमत मुझे अंजाम देनी पड़ी। बदकिस्मती से ये गड्डी भी कट गई। बहुत बिगड़े कि बस जब तुम जैसे मनहूस साथ हों तो हम उड़ा चुके। गजब है सांवलिया हमें उस्ताद कहने वाला। मीर गोलंदाज हमारे यहाँ के शागिर्द शेख पैचक जैसे बराबर पेंच निकाले जाते हैं और मिर्ज़ा फखरू अपने नीचे दो कनकौवे कटवाए। अरे समेटो मियाँ समेटो, मुझे अपनी उस्तादी थोड़ी गंवानी है। वो कहते रहे, मैं तो वहाँ से हटकर रुमाल बिछाकर अलग जा बैठा। थोड़ी देर में वो भी अपना असबाब जिहालत लुंगी में बांधे मेरे पास आ बैठे। तेवरी पर बल थे, चेहरा सुर्ख, आँखें उबली हुई। मैंने कहा, मिर्ज़ा साहब, हवा का खेल है, इसमें किसी की क्या पेरी? आपकी उस्तादी में कहीं फ़र्क आता है? सल्तनत ही जब हत्ते पर से कट गई तो इन दो कागज़ के टुकड़ों का भला क्या गम? आप तो आप ही हैं। कहने लगे हाँ मियाँ, सच कहते हो, हम किले वालों की तकदीर ही खराब है, हवा भी मफाफकत नहीं करती। मैंने उनके बुशरे से उनकी दिली तकलीफ़ का अंदाज़ा करते हुए इस ज़िक्र को मौकूफ़ कर दिया और पूछा, आ, क्यों मिर्ज़ा साहब, किला जब आबाद था उस वक्त भी पतंगबाजी के ऐसे ही दंगल हुआ करते थे?
सफ़ा नंबर बानवे।
अरे मियाँ, एक धूप थी के साथ गई आफताब के, उस वक्त का समा क्यों कर दिखाऊँ? अरे मियाँ, हर बात में एक शान हुआ करती थी, एक कायदा था और हज़ारों गरीबों की रोटियों के सहारे थे। मामूल था कि असर का वक्त हुआ और सलीमगढ़ पर जमघट लगा। अरे मियाँ, बड़े बड़े पतंग, दो तावी और सहतावी तकल्लें, डोर की चरखियाँ लेकर शाही पतंगबाज पहुँच गए। खुलूत के अमीर और शौकीन शहजादे मिर्ज़ा नब्बू, मिर्ज़ा कुदाल, मिर्ज़ा कालटिन, मिर्ज़ा चिड़िया, मिर्ज़ा झुरझुरी भी आ मौजूद हुए। ये सलातीन ज़ादे बहुत मुँह चढ़े थे।
आ, आ, अच्छा हज़रत हिज्जत ये नाम कैसे पड़ा? क्या इसी बोली का नाम उर्दू मुअल्ला है? अरे छोड़ो मियाँ, कुछ पढ़ा लिखा भी या घास ही खोदते रहे हो अब तक, हैं? अरे जबान की टकसाल किले ही में तो थी, वहाँ मुहावरात न ढलते तो कहाँ ढलते भला। तबीयतें हर वक्त हाजिर रहती थीं, हर बात में जिद्दत मद्देनजर थी। हँसी मजाक में जो मुँह से निकल गया गोया सिक्का ढल गया। किसी के फटे फटे दीदे हुए तो मिर्ज़ा बट्टू कह दिया। लंबा चेहरा चुग्गी दाढ़ी देखी तो मिर्ज़ा चुक्काया, मिर्ज़ा कुदाल कहने लगे। चकले चेहरे वाले पर चौपाल की और ठिंगने पर घटन्ने की फप्ती उड़ा दी। गरज के मिर्ज़ा चील, मिर्ज़ा झपट, मिर्ज़ा याहू, मिर्ज़ा रंगीले, मिर्ज़ा रसीले, बीसियों इसमें बामुसम्मा थे। मैं जुमरात को चपातियाँ और हलवा बांटा करता था, सो मेरा नाम Mirza Chapati मशहूर कर दिया। <laughs> लीजिए, हमें आज तक Mirza Chapati की वजह तस्मिया ही मालूम ना थी। <laughs> आ, ये आपका खैर से टकसाली नाम है। अरे अब ज्यादा ना इतराओ मियाँ, किस्सा सुनते हो या कोई फप्ती सुनने को जी चाहता है, हैं? <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा, अब कान पकड़ता हूँ, बीच में आपको बिल्कुल नहीं टोकूँगा, आप फरमाइए। हाँ अजी सब सामान लैस हो गया तो बड़े हजरत की सवारी आई। दुआ सलाम मुजरे के बाद हुक्म लेकर दरिया की तरफ पतंग बढ़ाया गया। दूसरी जानिब से मुइनुल मुल्क नजारत खां बादशाही नाजिर का मिर्ज़ा यावर बख्त बहादुर या जिसके लिए पहले से इरशाद हो चुका है, पतंग उठा रेती में सवार खड़े हो गए। पेंच लड़े, ढीली चली, पतंग या तकल्लें छपकती हुई चली जाती हैं, या हाथ रोककर डोर दी तो डूबते आसमान से जा लगी। पेटा छोड़ दिया, डोरें जमीन तक लटक आईं, सवारों ने दो शाखें बांसों पर ले लीं। पतंग कटा तो दरिया के वार पार डोर पड़ गई, डोरें लुटी, पतंग के पीछे पीछे गौल के गौल शाहिद राह तक निकल गए। जिसने वो तक्कल या पतंग लूटी, पाँच रुपए की मजदूरी की मियाँ। डोर भी बीस बीस तीस तीस रुपए सेर की बिक जाती थी। बादशाह कभी तो खाली सैर ही देखते रहते और कभी जी में आता तो तख्ते रवां से उतर पड़ते। मछली के छिलकों के दस्ताने पहन लिए, पतंग हाथ में ली, एक आध पेंच लड़ाया और हँसते बोलते महले मुअल्ला में दाखिल हो गए।
<laughs> अरे मियाँ सैयद, ये भी खबर है कि वो पतंग या तकल्लें कितनी बड़ी और कैसी मेहनत से बनाई हुई होती थी। तकल्लें तो तुम्हारे पैदा होने से पहले मर चुकी। <laughs> खैर, मैं कभी उनकी तस्वीर दिखाऊँगा तुम्हें। वो कदे आदम होती थी और एक एक की तैयारी में कई कई दिन लग जाते थे। डोरे भी एक बल्ली, दो बल्ली, तबली, चौबली, कन्नकों और तकल्लों के ज़ोर के मुआफिक बनती थीं। माझों के नुस्खे भी हर घराने के अलग अलग हुआ करते थे। आज ही तकल्लें तो तकल्लें, आज वैसे पतंग भी न बनते हैं, न किसी में इतना बूता होता है कि उनकी झोंक संभाल सकें। अजी अब तो छोटी तनखें रह गई हैं या बड़े नामी पतंगबाजों के यहाँ अद्धे। अजी वो भी कनकव्वे नहीं, गड्डियाँ होती हैं गड्डियाँ, लंडूरी बन निछल्ले की हाँ। <laughs> भाई वाकई लुत्फ तो बड़ा आता होगा। अरे मियाँ, जहाँ अपनी हुकूमत, घर की बादशाहत और पराई दौलत होती है ना, यही रंग हुआ करते हैं वहाँ के। इशरत गाँवों में हर वक्त नमाजें नहीं पढ़ी जाती, मुजाहिदे और मराकबे नहीं होते। ये ना उठाएँ तो ज़िंदगी की राहतें भला कौन उठाए, हैं? दुनिया में हमेशा यही तो होता रहा है और यही होता रहेगा।
सफ़ा नंबर तिरानवे।
मियाँ सल्तनतों की भी उम्रें होती हैं। जिस तरह आदमी कोई पेट में, कोई पैदा होते ही, कोई बचपन में, कोई जवान होकर और कोई उम्र तिबी तय करने के बाद मरता है ना, इसी तरह बादशाहतें भी मरती हैं। कोई एक पुश्त चलती है तो कोई दो पुश्त। किसी का सिलसिला सौ पचासी बरस में टूट जाता है और किसी की इमारत सदियों की खबर लाती है। <laughs> मुगलों ने छह सौ बरस तक तख्त को संभाला मियाँ। आखिर बुढ़ापा तो सभी को आता है भाई। उनके कंधे भी शल हो गए। दुनिया का यही कारखाना है मियाँ। आज इसका तो कल उसका जमाना है। मौत और जवाल बहाना ढूंढते हैं। अब हमारे लिए ऐशो इशरत ही बहाना हो गई। मैं समझता था कि मिर्ज़ा निरे शहजादे हैं और इनकी मालूमात में बाजियों के सिवा कुछ भी नहीं। लेकिन आज मालूम हुआ कि किले वालों का दिमाग बिगड़ी में भी कितना बना हुआ था। मैंने कहा, मिर्ज़ा साहब, ये आपने भला किस फलसफी का लेक्चर याद कर लिया है? दो चार जुमलों में कैसे कैसे नुक्ते हल कर गए आप? वो बोले, प्यारे, हमारे अहवाल पर ना जाओ, जान कर दीवाने बने हुए हैं। नहीं तो क्या नहीं जानते और क्या नहीं आता।
आलम में अब तलक भी मज़कूर है हमारा, अफसाना मोहब्बत मशहूर है हमारा।
अशरफ सुबूही। सफ़ा नंबर चौरानवे। मश्क। सवालों के जवाब लिखिए।
सवाल नंबर एक, Mirza Chapati कौन थे और उनका हुलिया क्या था? सवाल नंबर दो, Mirza Chapati ने उर्दू ज़बान की जो किस्में बताईं, उनके नाम और ख़ुसूसियात लिखिए। सवाल नंबर तीन, Mirza Chapati ने क्यों कहा कि दुनिया का यही कारखाना है, आज इसका तो कल उसका ज़माना है? सवाल नंबर चार, किले की पतंगबाजी और आज की पतंगबाजी में क्या फ़र्क है?
इसी के साथ ये सबक ख़त्म हुआ।
गुलजार उर्दू भाग दो का ग्यारहवां पाठ यहाँ समाप्त हुआ। इसके बाद पाठ बारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.